हाँ जी, गुड इवनिंग, हैप्पी होली। आप सभी बच्चों को, सभी दोस्तों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मुझे आज आना था, मैं आ गया। सर काम की बात करें, रिवीजन लेक्चर्स कहाँ हैं? रिवीजन लेक्चर्स क्योंकि होली बीच में आ गई इसलिए आज तो मेरे पास नहीं है, पर मैंने बोला थर्टी फर्स्ट मार्च से पहले, और बहुत सारे बच्चों का मैसेज भी आया कि सर हमें एक शेड्यूल दे दीजिए कि आप कब कब, आज नहीं हो पाया तो अब कब होगा, कब से होगा। तो मेरे पास एक कंप्लीट शेड्यूल। सबसे पहले आ, कल होली मनाइए, ठीक है, पर पढ़ाई ज़रूरी है। आ, कल, आज और कल मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करूँगा, एक लेक्चर डाल रहा हूँ आज, Convexity of Bonds का है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वो मैं दे रहा हूँ आज। लेकिन आपके जो रिवीजन लेक्चर्स है वो परसों से स्टार्ट होंगे। पूरा शेड्यूल है मेरे पास, तो ज़रा बात ही कर लें। यस, सीधी सीधी बात है, ये डेट में अब चेंज नहीं होगा, पक्का पक्का इस डेट में आपको लेक्चर्स मिलेंगे। लेक्चर सर कब अपलोड होंगे, सुबह या शाम को? लेक्चर्स रात में आठ नौ बजे के आसपास ही अपलोड होंगे, ठीक है। पहला डेरिवेटिव, फर्स्ट हमारा डेरिवेटिव ही रहेगा जो कि 19 मार्च को रहेगा, 19 मार्च। और इसके बाद इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट, उसके बाद थोड़ा और गैप रहेगा बाईस मार्च से, बाईस मार्च को रहेगा इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट। उसके बाद ये कंटिन्यू चलेगा, forex 24 March, portfolio, mutual fund, security valuation and analysis एक साथ करेंगे, corporate valuation, merger and acquisition and international financial management. Total 1 अप्रैल तक हमारे रिवीजन लेक्चर्स जाएंगे। और अगर आपको लगेगा कि सर एक थ्योरी का भी रिवीजन करवा दीजिए, वो डिपेंड करता है आपके कमेंट्स पे, तो वो 5 अप्रैल को आएगा। ये कंप्लीट शेड्यूल है, इसमें चेंजेस नहीं होगा, ये 100%। ठीक है जी, ठीक है सर, यूट्यूब में ही हो गए। अच्छा सर, टेस्ट का आप बोल रहे थे, टेस्ट का पहला जो है वो है डेरिवेटिव 19 मार्च को। जब डेरिवेटिव का टेस्ट कब होगा? डेरिवेटिव का टेस्ट जो होगा वो 19 मार्च को कोई टेस्ट पेपर नहीं मिलेगा, लेकिन जब इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का जब मैं रिवीजन वीडियो डालूंगा उसके डिस्क्रिप्शन में चेक करोगे तो वहाँ मिलेगा डेरिवेटिव का टेस्ट पेपर, क्योंकि आपका रिवीजन हो चुका होगा तो आपको टेस्ट देने में मजा आएगा। ठीक है, तो जब टेस्ट पेपर मैं अपलोड करने वाला रहूँ उस दिन मैं सारी बातें बताऊंगा 22 मार्च को। आज क्या डिस्कशन कर रहे हैं, मैं सोचा बस इतनी इन्फॉर्मेशन देकर आपको बाय बोल दूं, हैप्पी होली बोल दूं, पर मुझे ऐसा लगा जब यूट्यूब में आप आ ही गए हो तो एक आध लेक्चर एक फ़ायदा तो हो जाए। तो मैं जो बात कर रहा हूँ आज वो बात कर रहा हूँ Convexity of Bonds की।
वैसे तो यार मुझे डिटेल में समझाना चाहिए था, पर क्योंकि एक एग्जाम में क्वेश्चन आया है, उसी क्वेश्चन को बेस रखते हुए मैं काफ़ी हद तक आपको समझा, मैं फिर से बोलूँ कंप्लीटली नहीं, पर काफ़ी हद तक आपको समझाने की कोशिश करूँगा उस क्वेश्चन को लेते हुए। कोई एग्जाम्पल्स नहीं, आपका टाइम ख़राब नहीं करना चाहता मैं, ठीक है जी। तो चले उस क्वेश्चन पे। यस, हाँ जी, क्वेश्चन नंबर एट। और सर ये क्या खास बात है, अगर मैं कहूँ सिर्फ एक पॉइंट की वजह से मुझे पूरा क्वेश्चन डिस्कस करना होगा, कंप्लीट क्वेश्चन सिर्फ एक पॉइंट की वजह से। एग्जाम में आया हुआ है, कोई शक की बात नहीं। और कब आया है? नवंबर 2020 में आया है, न्यू सिलेबस में सात नंबर का क्वेश्चन है। और उस कॉन्सेप्ट का नाम है Convexity of Bond. बस वही डिस्कशन करना, बाकी और कुछ भी नहीं। पढ़ते एक बार क्वेश्चन को पढ़ते, क्वेश्चन के साथ साथ इस बार क्या करेंगे, क्वेश्चन के साथ साथ कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे तो ज़्यादा मजा आएगा। लिखा the following data are available for a bond. Face value है ten thousand, to be redeemed at par on maturity, ठीक है। कूपन रेट है 8.5%, मतलब दस हज़ार का 8.5%, रुपीज 850, ये हो गया हमारा कूपन। मैच्योरिटी है फाइव ईयर्स और रिलेटिव मैच्योरिटी है ten percent. You are required to calculate current market price of bond. क्या आराम से कम हो जाएगा? यस, कोई दिक्कत नहीं होनी है। करंट मार्केट प्राइस 850 को डिस्काउंटिंग करना 10% से, कितने साल तक? पाँच साल तक, और फिफ्थ ईयर में दस हज़ार आएगा, बात खत्म। मैकोले ड्यूरेशन, मैकोले ड्यूरेशन आपको निकालना। मैकोले ड्यूरेशन का मतलब वही मॉडिफाइड ड्यूरेशन आप निकालते थे, ठीक है, ड्यूरेशन निकालते थे और फिर मॉडिफाइड ड्यूरेशन, उसको आप मैकोले ड्यूरेशन भी बोल सकते हो। बॉन्ड ड्यूरेशन क्या आप निकालना जानते हो? यस, ड्यूरेशन, ड्यूरेशन एक्चुअली ये दो तरह के ड्यूरेशन होते हैं, सॉरी मॉडिफाइड ड्यूरेशन तो यहाँ वॉलेटिलिटी, दो तरह के ड्यूरेशन मैंने सिखाया था आपको, एक सिखाया था इफेक्टिव ड्यूरेशन और एक सिखाया था मैकोले ड्यूरेशन। यहाँ मैकोले ड्यूरेशन निकालना, मैकोले ड्यूरेशन के बाद वॉलेटिलिटी ऑफ बॉन्ड, ठीक है, दिस इज मॉडिफाइड ड्यूरेशन, ये है मॉडिफाइड ड्यूरेशन। फिर Convexity of Bond, ये इंपॉर्टेंट है, बस इसी पे मुझे आपको इसके साथ चर्चा करना, कन्वेक्सिटी। और ये तो इजी है। सवाल ये है कि हम इसमें से क्या-क्या चीज़ निकाल सकते हैं। क्या ये आराम से हो सकता है? क्या मैकुलर ड्यूरेशन निकल सकता है? क्या वॉलेटिलिटी निकल सकता है? यस, इस तीन पॉइंट में तो दिक्कत ही नहीं है सर, वो तो आराम से हो गया। चलो देखते हैं सॉल्यूशन। और यहाँ उन्होंने फैक्टर दे रखा है, ठीक।
सबसे पहले current market price of bond, वो आपने 850 को 10% से और 10,000 को फिफ्थ ईयर के ये आ गया 9431.50। ये मैं नहीं करवा रहा हूँ, कैलकुलेटर भी नहीं उठाऊंगा क्योंकि पता है भाई इसमें कुछ समझाने वाली बात है नहीं। दूसरा मैकुलर ड्यूरेशन, ये बॉन्ड ड्यूरेशन निकालना, बॉन्ड ड्यूरेशन आपको निकालना आता और ये निकाला आपने 4.252 ईयर्स। फिर वॉलेटिलिटी ऑफ बॉन्ड का मतलब मॉडिफाइड ड्यूरेशन निकालना और ये निकला मॉडिफाइड ड्यूरेशन। ये मैं नहीं समझाऊंगा क्योंकि डिटेल में समझा चुका हूं मैं, ठीक। मैं बात बॉन्ड ड्यूरेशन की नहीं करूंगा, मैं बात करूंगा कन्वेक्सिटी की। और ये आया 3.865 और इसी पे हमें चर्चा करना है बस। क्या होता है 3.865 मॉडिफाइड ड्यूरेशन का मतलब? इसका मतलब समझना, इसका मतलब समझेंगे तभी वॉलेटिलिटी कन्वेक्सिटी समझ में आएगा। सर इसका मतलब है अगर डिस्काउंटिंग रेट या यील्ड बोल दीजिए, अगर यील्ड एक परसेंट से बढ़ेगा, यील्ड एक परसेंट से बढ़ेगा तो बॉन्ड का वैल्यू गिरेगा। कितने परसेंट से? 3.865%। बात समझ में आ रही है? इनवर्स रिलेशनशिप होता है, यील्ड बढ़ता है तो बॉन्ड का वैल्यू गिरता है, अगर यील्ड कम होगा तो बॉन्ड का वैल्यू बढ़ेगा। और क्यों होता है ये मैंने आपको डिस्कस कर चुका हूं। ठीक है सर, यहां तक कोई समस्या है कि नहीं? It means कि बॉन्ड का वैल्यू अपोजिट डायरेक्शन में मूवमेंट करेगा। सपोज, सपोज यही देख लेता ना, यील्ड जो है वो डिक्रीज हो रहा है 2% से, मतलब सर यील्ड कितना हो गया? यील्ड हो गया मान लो यहाँ 8%। अगर यील्ड कम होगा तो बॉन्ड का वैल्यू क्या होगा? बढ़ेगा। हाँ बोलो ना, हाँ जी, अपोजिट। तो कितना हो जाएगा? तो बेटे कितने बॉन्ड के प्राइस में कितना चेंज होगा ये निकालो सीधा सीधा। एक बार मैं यहीं से भाई 2%, मैं फिर से बोल रहा हूँ 2% की बात क्यों कर रहा हूँ, आराम से समझाऊंगा। पहले आप वॉलेटिलिटी का मतलब समझो। मैं क्या कह रहा हूँ, मैं ये कह रहा हूँ कि यील्ड गिरा 2% से तो बॉन्ड का वैल्यू बढ़ेगा। कितने रुपए से, कितने परसेंटेज से बॉन्ड का वैल्यू बढ़ जाएगा? 3.865 का डबल, डबल कितना होता है, कर इंटू टू यहीं कर लूँ, 3.865 इंटू टू सेवन पॉइंट सेवन थ्री परसेंट। सीधी शुद्ध भाषा, शुद्ध लैंग्वेज में सर बोलो ना, क्या बोलना चाहते हो? बोलना बड़ा सिंपल है कि यार बॉन्ड का वैल्यू यील्ड गिरा दो परसेंट से तो बॉन्ड का वैल्यू बढ़ा कितने से? Seven point seven three percent से। जहाँ एक परसेंट की बात हो रही थी तो इससे बढ़ता था, जहाँ दो परसेंट की तो इसका डबल कर लो, तो कितने परसेंट से बढ़ गया? Seven point seven three percent. आप सीधा इसमें seven point seven three percent बढ़ा दीजिए, नौ हज़ार चार सौ इकतीस point five zero plus seven point seven three percent, answer यही आएगा दस हज़ार एक सौ साठ। This is कोई शक? ठीक है, बाकी मैं यहाँ प्लस माइनस सिखा सकता हूँ, पर अभी मैं उस मूड में नहीं हूँ कि मैं आपको यहाँ बताऊँ कि देखो इनवर्स रिलेशनशिप होता है, यहाँ माइनस का साइन है तो यहाँ भी माइनस, इतना मैं अभी उस, उस लेवल पे नहीं जा रहा हूँ। अभी बस हम इसका मीनिंग समझने की कोशिश कर रहे हैं कि ये 3.865 है क्या चीज़। ठीक है सर, इसका मतलब है अगर यील्ड बढ़ेगा दो परसेंट से तो बॉन्ड का वैल्यू गिरेगा कितने परसेंट से? Seven point seven three percent. सीधी सी बात ना यार, डबल से। यस सर, माइनस कर ले क्या? यस, नौ हज़ार चार सौ इकतीस point five minus seven point seven three percent, आठ हज़ार सात सौ दो, ये लो, ये आ गया। That's it. और कोई अब हम कोई, कोई हमसे पूछे, हमें ये मिल गया ना, ये three point eight six five modified duration, अगर ये मिल गया तो अब तो कोई भी कुछ भी पूछ ले। कोई ये पूछेगा कि बताओ दस में से दो गए, आठ परसेंट पे बॉन्ड का वैल्यू क्या आएगा, आठ परसेंट पे बॉन्ड का वैल्यू क्या आएगा। मैं कहूँगा मैं नहीं कर रहा हूँ डिस्काउंट, ऐसे इस तरह से नहीं करना चाहता मैं। आठ परसेंट पे बॉन्ड का वैल्यू क्या होगा, एक तरीका ये है और एक तरीका शॉर्टकट। और शॉर्टकट कैसे निकला, इसके थ्रू। और मैंने शॉर्टकट, हमने कहा आठ परसेंट पे क्या बोले, हाँ आठ परसेंट हमने अभी बताते हैं दस हजार एक सौ साठ। फिर उसने कहा नहीं नहीं बारह परसेंट पे बताओ, ट्वेल्व परसेंट पे बॉन्ड का वैल्यू कितना होगा, हमने कहा अभी बताते हैं eight seven zero two point four four. हमारे पास तो ट्रिक हो गई ना, शॉर्टकट हो गया। अब सामने वाला बोलता अच्छा ऐसा है क्या, चलो ना मैं ऐसे करके देखता हूँ और यही आंसर आना चाहिए। उन्होंने कहा आपने ये जो टाइम पास किया है 3.865 जो निकाला है, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, इसी के थ्रू आप बॉन्ड का प्राइस बता रहे हो। मैंने पूछा था कि आठ परसेंट पे क्या आएगा, तो आपने कहा दस हजार एक सौ साठ। पर मैं आपकी बात क्यों मानूं, क्यों ना मैं ऐसे करके देखूं, प्रेजेंट वैल्यू ये डिस्काउंटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करके देखूं, अगर उसमें भी one zero one six zero आ गया तो भाई आप सही, और मैं प्रणाम करता हूं कि हाँ ये सही है। हमने कहा देख लेते हैं, और उन्होंने आठ परसेंट पे बॉन्ड का वैल्यू निकाला। ये देखो बेटे, ये निकला हुआ, और आश्चर्य की बात आठ परसेंट पे बॉन्ड का वैल्यू आ गया दस हजार दो सौ चार, जबकि हमने निकाला था दस हजार एक सौ साठ पॉइंट कुछ था।
ये किसको यूज करके निकाला था सर? ये निकाला था हमने मॉडिफाइड ड्यूरेशन को यूज करके, जबकि आंसर तो ये आया। आपका मॉडिफाइड ड्यूरेशन फेल हो गया भाई। बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे कि हमने ऐसा कर लिया वैसे कर लिया, हुआ क्या साहब? इन लोगों ने प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर लेकर यूज किया तो आ गया 10204, जबकि आप मॉडिफाइड ड्यूरेशन यूज कर रहे थे तो 10,160। साहब जितना आना चाहिए था आपके हिसाब से, बॉन्ड का प्राइस तो उससे भी ज्यादा आ रहा है। हमने कहा एक आध बार गलती हो सकती है, चलो यार हमने 12% वाला भी तो निकाला था मॉडिफाइड ड्यूरेशन को, यस कितना आया था 8702, 12% को यूज करके, और उन्होंने टेबल यूज करके निकाला तो 8733, जबकि आपका कितना आया था 8702, किसको यूज करके? मॉडिफाइड ड्यूरेशन। क्या भी खेल यार, ये हो क्या रहा है? समस्या बस इतनी है, क्या है, हमारी पढ़ाई सारी फेल हो गई। ये जो हम पढ़ रहे थे ना, ना जाने कब से, कि मॉडिफाइड ड्यूरेशन को यूज करके हम बता देंगे कि यार बॉन्ड का प्राइस क्या होगा, चाहे आप यील्ड कितने परसेंट से भी चेंज कर दो, हम तुरंत फटाफट से कैलकुलेटर उठाएंगे और बता देंगे, लेकिन वो सब के सब फेल हो गए, क्योंकि हम जो निकाल रहे हैं वैल्यू, हमने जो निकाला है उससे ज़्यादा वैल्यू आ रही है, हमने जो निकाला है उससे ज़्यादा वैल्यू आ रही है। कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब यह है कि मॉडिफाइड ड्यूरेशन सही वैल्यू नहीं बताता है। मॉडिफाइड ड्यूरेशन कहने के लिए अच्छा लगता है कि बॉन्ड यील्ड 1% से बढ़ेगा तो बॉन्ड का वैल्यू गिरकर इतना हो जाएगा, लेकिन उतना नहीं, वैल्यू तो इतना आ गया। बस यही समस्या है। तो सर क्या मॉडिफाइड ड्यूरेशन को यूज करके बॉन्ड का सही वैल्यू निकल सकता है? नहीं निकल सकता। इस मॉडिफाइड ड्यूरेशन जो निकाला था ना आपने, कहाँ गया 3.865, ये सही वाला मॉडिफाइड ड्यूरेशन नहीं है, इसमें हमें कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, तब हमारा सही वाला ड्यूरेशन आएगा, सही वाला मॉडिफाइड ड्यूरेशन आएगा। बस इतनी सी बात है। और जो यहाँ एडजस्टमेंट होगा उसे ही हम कन्वेक्सिटी बोलते हैं। कन्वेक्सिटी क्यों बोलते हैं ये मैं समझाऊंगा, पर बात अभी मैं क्या, आप लॉजिक पे जाना, मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ साहब कि हम, हमने मॉडिफाइड ड्यूरेशन के हिसाब से ये सोचा, पर आंसर आया ये। मॉडिफाइड ड्यूरेशन के हिसाब से हमने ये सोचा कि वैल्यू ये आनी चाहिए, पर आंसर आया ये। बस दिक्कत यही है। अच्छा सर, यहाँ तक काफ़ी कुछ हमारी बात समझ में आई कि हमें मॉडिफाइड ड्यूरेशन में चेंज करना पड़ेगा। यस, अब सुनो ध्यान से, इससे समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं चार्ट से। 10% पे दिख रहा है, 10% पे कितना वैल्यू है 9431। अगर मैं मॉडिफाइड ड्यूरेशन को यूज करके वैल्यू निकालूं तो 10160 आएगा, आठ, ये लीनियर रिलेशनशिप हो जाएगा, सीधी सी बात है लीनियर।
लेकिन लीनियर रिलेशनशिप नहीं होता है। वो समझाने की कोशिश कर रहा है कि जब आप 8% डिस्काउंटिंग रेट कम किया आपने तो बॉन्ड का वैल्यू 10,160 नहीं आया साहब, गलत निकल गया। कितना आया? बोले थोड़ा सा ज़्यादा आया, ये आया, ठीक। और जब आपने 12% डिस्काउंटिंग रेट बढ़ाया तो बॉन्ड का वैल्यू गिरना चाहिए, पर उतना नहीं गिरा, यहां भी थोड़ा सा ज़्यादा आया। बस मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो मॉडिफाइड ड्यूरेशन है वो गलत है, मॉडिफाइड ड्यूरेशन में चेंज करना पड़ेगा। सर मतलब ये बात समझ में आई। अब जो, अब मैं जो स्टेटमेंट बोलने जा रहा हूं उसको ठीक से सुनना। यील्ड के चेंज होने से, यील्ड के चेंज होने से बॉन्ड के प्राइस में तो चेंज होता ही है, पर यील्ड के चेंज होने से मॉडिफाइड ड्यूरेशन में भी चेंज होता है। This is convexity. अच्छा सर, मतलब वो 2% के चेंज, 2% हमने बढ़ाया तो बॉन्ड के प्राइस में तो चेंज होगा, लेकिन साहब ये जो मॉडिफाइड ड्यूरेशन दिख रहा ना 3.865, इसमें भी चेंज आएगा, इसमें भी चेंज आएगा। तो सर हमें क्या करना, आपको, आपको मॉडिफाइड ड्यूरेशन जो है उसमें कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। और कैसे होगा सुनो, सुना ध्यान से बेटे, आराम से समझो। अ, सर ये क्या आपने यहाँ निकाला था 7.73%, वो क्या था? कुछ नहीं था, मैंने कहा कि 2% इसको इंटू टू कर लिया था। मैं इसकी बात, ये वाला, इन दोनों को, ये क्या है मॉडिफाइड ड्यूरेशन और ये क्या है चेंज इन यील्ड, ये है मॉडिफाइड ड्यूरेशन और यील्ड में कितने परसेंट का चेंज हो रहा है, 2% का, तो 3.865 इंटू टू तो 7.73। ये 7.73 क्या निकल रहा था मुझे बताओ sir? Percentage change in bond price, यही तो था कि बॉन्ड प्राइस हमारा 7.73 से बढ़ जाएगा, ये तो निकाला था ना आपने, या बॉन्ड का प्राइस 7.73 से कम हो जाएगा, ये मुझे निकालना है percentage change in bond price. तो percentage change in bond price कैसे निकल रहा है? सीधी सीधी बात है, मॉडिफाइड ड्यूरेशन को मैं मल्टीप्लाई किससे कर रहा हूँ, चेंज इन यील्ड, ये तो मल्टीप्लाई करो, यहाँ तक ठीक है। बस मुझे इसमें और क्या कुछ एडजस्टमेंट और करना पड़ेगा, सुनना ध्यान से। देखो मॉडिफाइड ड्यूरेशन, ये माइनस का साइन है। सर ये माइनस का साइन क्यों लगाया आपने, लॉजिक क्या है? लॉजिक है अपोजिट रिलेशनशिप होता है, मतलब यील्ड बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, इस तरह से, इसलिए माइनस का साइन है। या यील्ड गिरेगा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा, अपोजिट, माइनस का साइन है। और यील्ड कम हो रहा, मान लो 8% हो रहा, तो यहाँ भी माइनस का साइन।
अगर आप साइन पे मत जाओ तो this into this seven point seven three percent. लेकिन यहाँ क्या मॉडिफाइड ड्यूरेशन में भी चेंज हो रहा है? Yes, change in modified duration into change in yield. यहाँ जो हमारा एक्चुअल में आया था 7.73%, इसमें कुछ और चेंज करना पड़ेगा, इसमें कुछ और चेंज करना पड़ेगा। बस इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सर ये आया कहाँ से? 0.23। बेटा अभी उस पर मत जाओ, कैसे आया कहाँ से आया वो बाद में बात करूंगा। It means change in modified duration और यहाँ चेंज इन यील्ड, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे, this is convexity. और फिर जो आएगा वो क्या कितना आ गया? 8.20%। ये समझाऊंगा कहाँ से आया, अभी आपको उस पर फोकस नहीं करना। और अगर हम 9431.50 को मल्टीप्लाई कर दे, प्लस कर दे, 8.20% से बढ़ाए तो आंसर दस हज़ार दो सौ चार पॉइंट जीरो फाइव आ गया। मैं क्या कहना चाहता हूँ काश आप समझ जाओ, this is important. Percentage change in bond price में निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, ये तो हम वैसे भी करते ही थे, ठीक है। बस मैं यहाँ कुछ कर रहा हूँ, चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन और चेंज इन यील्ड, इन दोनों को मल्टीप्लाई। यहाँ मैंने कुछ एडजस्टमेंट किया मॉडिफाइड ड्यूरेशन, क्योंकि यील्ड के चेंज होने से मॉडिफाइड ड्यूरेशन में भी चेंज हो रहा है, तो वो यहाँ कितने परसेंट, 2% तो यहाँ भी 2% ही रहेगा। बस यहाँ चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन, ये समस्या है, ये कहाँ से आएगा, बस अगर ये समझ में आ गया तो बात समझ में आएगी। फाइनली हम कहाँ तक पहुँचे, मेन मुद्दे की बात क्या है? मुद्दे की बात यह है कि मॉडिफाइड ड्यूरेशन से बॉन्ड की सही वैल्यू नहीं आ पा रही है, तो हमें कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, हमें कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। This is, और उस एडजस्टमेंट का नाम है कन्वेक्सिटी। और वो क्या एडजस्टमेंट करना, कुछ नहीं, मॉडिफाइड ड्यूरेशन में ही एडजस्टमेंट करना है। और वो कैसे करेंगे, change in modified duration, modified duration में जितना चेंज हो रहा है और उसको मल्टीप्लाई किससे कर देंगे, change in yield, that's it. ठीक है जी, modified duration into change in yield. हमें क्या पहले का एग्जिस्टिंग मॉडिफाइड ड्यूरेशन पता है? हाँ। क्या हमें ये पता है चेंज इन यील्ड, ये भी पता हो जाएगा। क्या हमें चेंज इन यील्ड पता है? ये तो पता। ये चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन आएगा कहाँ से सर? बस यही समझाना है और कुछ नहीं। कन्वेक्सिटी का मतलब सुनना ध्यान से, ये जो है लीनियर रिलेशनशिप नहीं होगा, ये यहाँ से इस तरह से यहाँ कन्वे, यहाँ जो है यहाँ से टर्न होगा। This is graph के हिसाब से मैं समझाऊँ तो ठीक है, पर ग्राफ व्राफ हमारे काम की बात नहीं, हम यहाँ क्योंकि बहुत सारा डिटेल नहीं समझा सकता, एक ही क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा मैं। ठीक है सर, बात समझ में आती है। कहाँ पे पहुँचे हम लोग सर? ये change in modified duration convexity आएगा कैसे, अब समझने की कोशिश करते आराम से। अब मुझे आपका साथ चाहिए, बस थोड़ा सा देखोगे बात समझ में आ जाएगी। ठीक, अब सुनोगे ध्यान से मेरी बात।
क्या मॉडिफाइड ड्यूरेशन का फॉर्मूला क्या है? मॉडिफाइड ड्यूरेशन क्या होता, वॉलेटिलिटी क्या होता है? सर आप ही तो बता रहे थे, सुना ध्यान से, कि सर अगर यील्ड एक परसेंट से बोलो ना बढ़ेगा, हाँ, तो बॉन्ड का प्राइस थ्री पॉइंट गिरेगा, ये तो था। मतलब सर मॉडिफाइड ड्यूरेशन का फॉर्मूला अगर देखा जाए तो क्या होगा, यील्ड बढ़ेगा तो बॉन्ड का प्राइस गिरेगा, मतलब यील्ड के चेंज होने से बॉन्ड के प्राइस में क्या चेंज होगा, change in bond price divided by change in yield. हाँ sir, change in bond price divided by change in yield, ठीक। और कन्वेक्सिटी का मैंने क्या बताया फॉर्मूला, कि यील्ड के चेंज होने से बॉन्ड के प्राइस में क्या चेंज होगा, this is modified duration, effective duration है वैसे तो देखा जाए तो, पर चलो यील्ड के चेंज होने से बॉन्ड के प्राइस में क्या चेंज होगा, मॉडिफाइड ड्यूरेशन। यील्ड के चेंज होने से मॉडिफाइड ड्यूरेशन में क्या चेंज होगा, this is convexity. ये बात समझना, यील्ड के चेंज होने से दो जगह फर्क पड़ता है, बॉन्ड के प्राइस में भी पड़ता है और मॉडिफाइड ड्यूरेशन में भी चलता पड़ता है। मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए ये वाला चीज, कन्वेक्सिटी। कन्वेक्सिटी क्या है सर, यील्ड के चेंज होने से मॉडिफाइड ड्यूरेशन में, ये अगर मैंने निकाल लिया तो बात खत्म। और मॉडिफाइड ड्यूरेशन का फॉर्मूला क्या है, change in bond price divided by change in yield. ठीक है, ठीक है सर, पर अभी तक ये समझ में नहीं आया कि आप कहना क्या चाहते हो, वो आराम से आएगा, बस सुनते जाना मेरी बात को। अब एक बात बताओ, बॉन्ड का एक्चुअल में प्राइस कितना था, नौ हजार चार सौ इकतीस रुपये पचास पैसे, एग्री। अगर हम यील्ड दो परसेंट से कम कर देते, ये कितने परसेंट पे है, दस परसेंट से। अगर यील्ड को हमने दो परसेंट से डाउन कर दिया तो बॉन्ड का वैल्यू बढ़ा? हाँ बोलो हाँ, कितने परसेंटेज से बढ़ा, क्या आप निकाल सकते हो? यील्ड के कम होने से बॉन्ड का वैल्यू बढ़ा कि नहीं बढ़ा? बढ़ा। तो कितने परसेंटेज से बढ़ा भाई बताओ ना सर, अब भी बताते हैं। दस हजार दो सौ चार हो गया, दस हजार दो सौ चार, और पहले कितना था, nine four three one divided by nine four three one. क्या ये बच्चों वाला काम है? यस। तो मुझे बता सकते हो बॉन्ड का प्राइस कितने परसेंटेज से बढ़ गया? सर zero point zero eight two या एट पॉइंट टू परसेंट से बढ़ गया। हाँ जी बिल्कुल सही। अच्छा, अगर हम यील्ड दो परसेंट से कम करते तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ता है, और कितने परसेंट से? एट पॉइंट टू परसेंट से। हमने बढ़ने वाला निकाला। अब मेरा ये क्वेश्चन है, अच्छा एक बात बताओ, क्या बॉन्ड का वैल्यू एट सेवन थ्री थ्री भी आया है? यस। कितने परसेंट पे? बारह परसेंट पे। तो यील्ड के बढ़ने से क्या बॉन्ड का वैल्यू गिर गया? हाँ सर, यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का वैल्यू गिर गया। कितने परसेंटेज से गिर गया निकाल सकते हो? हाँ सर, भाई पहले था इतना, अब इतना हो गया, तो सर ये सेवन पॉइंट फोर परसेंट से। अब समस्या क्या आ रही है, भाई डेरिवेशन पे जा रहा हूँ फॉर्मूले के, पर मैं सीधा फॉर्मूला लिखाऊंगा ना तो आपके भी होश उड़ जाएंगे और मैं नहीं चाहता कि आपके होश उड़े। अभी क्या बात आई, अभी ये बात आई यार, यील्ड के बढ़ने से बॉन्ड का प्राइस भी बढ़ता है। यील्ड के बढ़ने से, फिर से पहले गिरने से, यील्ड गिरा, Y T M down, bond का प्राइस बढ़ा। यील्ड दो परसेंट से गिरा तो बॉन्ड का प्राइस एट पॉइंट टू परसेंट से बढ़ा, बढ़ा। और सर यील्ड बढ़ा तो बॉन्ड का प्राइस गिरा कितने परसेंट से, सेवन पॉइंट फोर। सर ये गड़बड़ नहीं है, एक जगह एट पॉइंट टू से बढ़ता और एक जगह सेवन पॉइंट फोर से गिरता, दोनों फिर कैसे सर? ये तो चेंज वाला फॉर्मूला तो नहीं बन, मतलब हम कैसे बोले मॉडिफाइड ड्यूरेशन क्या ये है कि ये है, समझ में नहीं आ रहा। दो परसेंट हम डिवाइड करना वो तो बाद में कर ही देंगे, पर हम अब एक बात बताओ, दो परसेंट के चेंज होने से क्या बॉन्ड यील्ड के दो परसेंट के चेंज होने से क्या बॉन्ड के प्राइस में चेंज होगा? हाँ, पर इतना चेंज होगा कि इतना चेंज होगा, मैं कह रहा हूं इतना बढ़ेगा और इतना कम होगा, ये क्या तरीका हुआ सर? इसका एवरेज मारते हैं, एवरेज, और इसको हमने एवरेज किया और ये आया seven point eight percent, seven point eight percent average किया मैंने, एवरेज के लिए डिवाइडेड बाई टू करना पड़ता है, ठीक है। अब seven point eight percent, seven point eight percent का मीनिंग क्या हुआ, अब मैं समझाने की कोशिश, ऑन एन एवरेज सेवन पॉइंट eight का मीनिंग सर, यील्ड के गिरने से बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा। फिर से यील्ड दो परसेंट से गिरेगा, दो परसेंट है, है ना, यील्ड दो परसेंट से गिरेगा तो बॉन्ड का प्राइस बढ़ेगा सेवन पॉइंट एट परसेंट से, और यील्ड दो परसेंट से बढ़ेगा तो बॉन्ड का वैल्यू गिरेगा किससे, सेवन पॉइंट एट परसेंट से। अब मैंने एवरेज कर ली, इसमें और इसमें प्रॉब्लम थी, एवरेज करके सेवन पॉइंट एट परसेंट। और अब भाई दो परसेंट, दो परसेंट उसको हटाओ, तो हमने च-, ये कर दिया change in bond price divided by change in yield, ये वाला, तो ये आ गया थ्री पॉइंट नाइन। इसको क्या अब हम थ्री पॉइंट नाइन परसेंटेज, इसको क्या अब हम और अच्छे से बोल पाएंगे? यस। और क्या बोल रहे हैं, थ्री पॉइंट नाइन परसेंट को बोलकर बताओ सर। अब एक परसेंट वाली बात, हाँ, यील्ड अगर एक परसेंट से गिरा तो बॉन्ड थ्री पॉइंट नाइन परसेंट से बढ़ा, यील्ड अगर एक परसेंट से बढ़ा तो बॉन्ड गिरा कितने परसेंट से, थ्री पॉइंट नाइन परसेंट। गुड। इन सब का सारांश क्या है सर? बस बेटे आप पहुंच रहा हूं, पहुंच रहा हूं, सुनो, ये अभी क्या निकला है, modified duration, change in modified duration, बस चेंज इन यील्ड से डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, कन्वेक्सिटी। अब सुनना ध्यान से, इस एक क्वेश्चन के लिए मुझे सारी मेहनत करनी पड़े। अब सुनोगे बेटे मैं क्या कहना चाहता हूँ, बिल्कुल ध्यान से सुनोगे मेरी बात। मेरा ये कहना है, तैयार हो?
सर आपने, अब सुनो सुनो बेटे, मुझे आपका साथ चाहिए। आपने इसको और इसको निकाला और डिवाइडेड बाय टू कर दिया, आपने अलग अलग निकाला और डिवाइडेड बाय टू कर दिया। सर ये सारा काम हम एक साथ कर सकते हैं क्या? एक साथ मतलब, मतलब देखो सर दस हज़ार दो सौ चार है, उसमें से नौ हज़ार चार सौ इकतीस माइनस हो रहा है, फिर एट सेवन थ्री थ्री है, इसमें से नौ हज़ार चार सौ इकतीस माइनस हो रहा है, है ना। तो सर क्यों ना हम इन दोनों को एक साथ जोड़ ले और इन दोनों को जोड़ के सीधा माइनस कर दे। हाँ बिल्कुल सही यार, दस हज़ार दो सौ चार लिखा, हाँ सर बिल्कुल, और इसको भी ऐड कर लिया इसी में एट सेवन थ्री थ्री, हाँ, और सर इनको दो दो बार माइनस करना तो दो से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दो, मज़ा आ गया। यहाँ तक ठीक है सर, यहाँ तक ठीक है। अब डिवाइड में नाइन फोर थ्री वन और नाइन फोर थ्री दो दो बार है, तो क्यों ना दो से मल्टीप्लाई कर देते हैं। वाह सर ये भी बहुत अच्छा है। और फिर डिवाइडेड बाय, फिर ये सब परसेंटेज को मैं इंटू हंड्रेड नहीं किया, और जो भी आया एवरेज किया आपने। अच्छा ये जो 9431 ये तो एक बार आया, ये है एवरेज टू, ये टू से मैंने डिवाइड कर दिया, यहाँ तक ठीक है। ये तो आप कॉमन है तो आप एक बार ही लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये टू से डिवाइड कर दिया एवरेज के लिए, और कुछ नहीं है। और फिर टू कहाँ से आया सर? टू सर ये टू आ गया हमारा, ये वाला टू। It means अगर मेरी नज़रों से देखो, मेरी नज़रों से तो ये वाला पार्ट जो ये वाला है ये किसका है? मॉडिफाइड ड्यूरेशन का। और ये वाला पार्ट किसका है? ये है चेंज इन यील्ड। और ये फॉर्मूला किसका बना? कन्वेक्सिटी। हालांकि चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन होना चाहिए, उसके विषय में मुझे एक्सप्लेनेशन देना तो यहाँ थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। It means मैं कन्वेक्सिटी की बात कर रहा हूँ, change in modified duration divided by change in yield, इसलिए यहाँ point zero two. It means convexity का फॉर्मूला अल्टीमेटली क्या बना? दस हज़ार दो सौ चार eight seven three three point five minus two into this, ये, ये और इन दोनों को अल्टीमेटली हम यहाँ स्क्वायर कर सकते हैं, इसको हटा देते हैं, और ये क्या निकला आपका? कन्वेक्सिटी। अगर देखोगे तो एक फॉर्मूला दिया है, ये दिया है कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला। और मैं ये आपको बता रहा था ये क्या change in modified duration divided by change in yield, ठीक है, और कुछ नहीं है। ठीक है सर, ये बात समझ में कि अब क्या करना क्या है ये मैं बताऊँ। करना कुछ नहीं है भाई, आप बताओ कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला क्या था? Change in modified duration divided by change in yield.
तो अब मुझे बस एक बात बताओ, क्या मॉडिफ चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन का फॉर्मूला बन सकता है this into this? Sir मतलब convexity into change in yield. बिल्कुल ध्यान से देखो, मैं कह रहा हूं कि चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन का फॉर्मूला बन सकता है क्या? Change in modified duration is equal to convexity into change in yield, agree? और मुझे क्या चाहिए, अब मैं मेन मुद्दे पे आ रहा हूं, मुझे percentage change in bond price चाहिए। Modified duration into change in yield तो है ही, modified duration into change in yield. और दूसरा मैंने कहा, क्या कहा था, change in modified duration into change in yield. ये कहाँ की बात कर रहा हूँ मैं, यहाँ की बात कर रहा हूँ। यहाँ जो हुआ ना, change in modified duration into, मुझे new percentage change in bond चाहिए। ये तो मेरे पास पहले से था और ये भी पहले से था, मुझे ये चाहिए था चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन। मेरे पास चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन है नहीं है, तो मैंने कहा convexity into change in yield कर देते, एक ही तो बात है। ये किया मैंने convexity into change in yield, ये इसका फॉर्मूला हो गया चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन का, और चेंज इन यील्ड ये तो है ही है, तो इसलिए ये क्या हो गया square, change in yield, change in yield square हो गया। ठीक है, अब आ जाते हैं इसमें 3.865 इंटू पॉइंट जीरो टू, और कन्वेक्सिटी निकला हुआ है आपका, कहाँ निकला है कन्वेक्सिटी, ये आपने निकाला सी स्टार बोल रहे nine point eight six seven into change in yield square. तो ये आया, ये ऑलरेडी आपने निकाला, ये परसेंटेज में निकाला, ये निकल चुका, this is convexity of bond. और फिर इसको आपने कहाँ गया ये, तो ये आ गया point zero eight one two five. अगर इसको परसेंटेज में बोलो point zero eight one two five into hundred, तो eight point one two five percentage. सीधी भाषा में बोलूँ, अगर मैं नौ हज़ार चार सौ इकतीस point five zero plus eight point one two five percent करूँ तो दस हज़ार एक सौ संतानवे आ रहा, दस हज़ार एक सौ लगभग ये वही प्राइस है जो आना चाहिए था, इसके आसपास ही आ रहा, इसके आसपास आ रहा, क्योंकि अब हम मॉडिफाइड ड्यूरेशन ये वाला नहीं ले रहे, थ्री पॉइंट एट ये नहीं ले रहे, इसमें कुछ चेंज भी कर रहे हैं। ठीक है जी, ठीक है सर, हालांकि ये मांगा नहीं था पर मैंने करवाया। अच्छा सर आगे और चलें, यस, अगर यील्ड बारह परसेंट है तो क्या होगा, तो ये तो रहेगा रहेगा, माइनस का साइन है, ये माइनस का साइन क्या कर रहा है मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक ठीक से समझना क्या है एक्चुअल में, ये प्लस ही होना है। मैं आपसे बोल रहा हूँ modified duration just opposite relationship होता है, इसलिए यहाँ माइनस का साइन, और यील्ड क्या हो रहा है, डाउन हो रहा है, यहाँ बात किस आठ परसेंट, तो यहाँ भी किसका माइनस का साइन, और माइनस माइनस क्या होता है, माइनस इंटू माइनस प्लस, तो ये भी क्या हो, ये तो ये क्या हो जाएगा प्लस, यहाँ भी माइनस का साइन है तो माइनस इंटू माइनस प्लस हो जाएगा, तो इसलिए ये दोनों क्या हो गया प्लस। अब यहाँ समझना, यहाँ तो माइनस का साइन रहेगा, लेकिन अब यहाँ माइनस का साइन नहीं आएगा, यहाँ प्लस का जाएगा, क्योंकि चेंज इन यील्ड प्लस में है और यहाँ तो प्लस रहना ही रहना। ये कहाँ से आया, ये ऑलरेडी आप निकाल चुके हैं, तो उस हिसाब से ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस, तो ये माइनस हो जाएगा ऑटोमेटिक। तो ये कितना आ गया सर, ये point point zero seven three three five into hundred, तो सर ये seven point three three five percent down करना पड़ेगा, क्योंकि यील्ड क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो नौ हज़ार चार सौ इकतीस point five minus seven point three three five percent, eight seven four zero के आसपास। और यहाँ देखो आंसर हमारा क्या मैच हो गया, yes eight seven three three point four zero है, तो ठीक है, एट इसी के आसपास आ रहा है, एट सेवन थ्री नाइन आ रहा है, वो राउंडेड ऑफ की वजह से। सर पूरे क्वेश्चन में करना क्या है, बस इतना बता दो, बात खत्म हो जाएगी। इतना सारा कुछ तो पूछा नहीं था। देखो भाई मेरी बात करो इस क्वेश्चन की, तो इस क्वेश्चन में क्या पहला पॉइंट हमसे बन गया था? हाँ बोलो हाँ। क्या दूसरा पॉइंट भी बन गया था? हाँ। क्या तीसरा पॉइंट भी हो गया था? हाँ। अब बात आ गई थी कन्वेक्सिटी की, और कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला क्या था? कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला, और वो था change in modified duration divided by change in yield. ये काम करना। और चेंज इन मॉडिफाइड ड्यूरेशन क्या मैंने आपको निकाल कर दे दिया था? यस। और ये कैसे निकला था? Change in bond price divided by change in yield. ये मैंने डेरिवेशन समझा चुका हूँ आपको। और फिर करना क्या था, उसने ये जो सी स्टार है इसको सी स्टार बोला, इसको कन्वेक्सिटी नहीं बोला। और फिर उन्होंने कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला ने बनाया और कहा कन्वेक्सिटी का फॉर्मूला क्या बताया उन्होंने, बोले जो आया सी स्टार बोल रहा है उसको into change in yield square कर दिया, बस। It means पूरे क्वेश्चन पूरे सार ये निकला भाई, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आ जाओ, पूरी बात ये सर, पूरी बात ये है, ये है कन्वेक्सिटी। ये किया उसने आठ परसेंट और दस परसेंट और ये निकाला और इसको मल्टीप्लाई कर दिया, this is convex, इसको सी स्टार बोला उन्होंने चेंज इन यील्ड से, तो ये आ गया, और इसी को उन्होंने कन्वेक्सिटी बोला, ठीक है। बाकी इसके बाद वाले पॉइंट में तो कुछ बात ही नहीं थी, वो तो आप कैसे भी कर लोगे, उसकी समस्या नहीं। This is convexity of bonds. बस आपको टाइम है नहीं है, ये एक्चुअली क्या एडिशनल जब कॉन्सेप्ट क्वेश्चन डालते हैं ना, तो उस क्वेश्चन में पूरी तरह से कॉन्सेप्ट डिस्कस करने में थोड़ी सी समस्या होती है, क्योंकि एग्जाम्पल्स वगैरह मुझे, अगर मैं ये यही चीज़ें एग्जाम्पल्स लेकर करवाऊँ तो आपको अच्छे से समझ में आएगा, लेकिन वही है कि चार पाँच तीन चार घंटे कम से कम इसमें निकल जाए और ये हमारे मेन कोर्स में नहीं है। तो अब जब न्यू रिकॉर्डिंग होगी, न्यू रिकॉर्डिंग्स चल रही है, उसमें ये सारी चीज़ें ठीक तरह से कवर होगी, भले ही नंबर ऑफ आवर्स बढ़ जाएंगे, पर अभी तो आपको देखते हुए ये क्वेश्चन को मैंने जितना हो सकता कोशिश किया आपको समझाने। Thank you so much. चलते अगले क्वेश्चन पे।